साहा का महौल है। प्रश्नमंच, रैली, चित्र प्रदर्शनी एवं डॉक्यमेंटरी फिल्म का प्रदर्शन किया गया। इस दोरान योग विशेशग्यों ने योगासन करके उनके विभिन फायदों के बारे में भी ग्रामीनों को बताया। ग्रामीनों ने भी नियमित तोर पर अपने जीवन में योग अपनाने के प्रति अपनी प्रतिवर्धता जताए। प्रति हाकरसन के लिए इस पेशल आउट्रिच कारिकरम आउजन कर योग के प्रति और योग के बेनिफिक के बारे में पताया जा रहा है। साथ ही इसमें योग प्रिशिख्षक और आयूस विबाग के शिकष्षक को जोड़ा गया है। जिसमें बड़ी संक्या में महिलाएं हैं, बड़ी संक्या में योवर्ग हैं। और इनको योग से जोड़के हम उनके जो दैनिक जीवन में प्रती दिन जो दिन चरिया है उसमें योग को बढ़ावा कैसे दें। उस पे कुश्चन अंसर के माध्यम से जैली के माध्यम से मोखिक चर्चा के माध्यम से योग का परचार परचार किया जा रहा है। योग मोदी जी की सरकार में 2015 से श्टार्ट हुआ आज 2019 है पास साल हो गये और इस पास सालों में योग जंजन तक पहुचा है जो ग्रामिन शेत्रे वहां तक पहुचा है और उनको आराम है हम लोग हमारा विभाग आईस विभाग हमारे जित्ते मीं डॉक्टर से हैं जो काव एडवाइस करते बलकी करके आते और समय समय पर कैंप भी होते हैं तो हमारे आईटी आई में जो बच्चे ट्रेनिंग करने आते हैं वह लोग बोलते हैं कि सार्म योग का अभ्यास कराई है यह तो इस प्रकार से जाग रुकता बढ़ते हैं और अब यहां सबसे बड़ा उ सब ठीक होने लग गया है और थाइड हो गरें इसमें देखने में आए कि में ठीक हो गया है तो एक बार दो बार ऐसी नसे ही लग जाती थी तो हम लोगों यहां पर गाउं में केम्प लगा था स्वास्तसीविर उसमें हमने दीखा है तो हमारे यहां पर जो डॉक्टर्स आयते उनने बताए कि बोले इसके लिए कोई दवावा नहीं है आपको योगा करना है तो मतलब योगा करे थे हमने तो यह गर्धन की नस है जब भी दर्द करती है ऐसे तो रोज भी करते हैं बाकि जब भी सुबह उठने में तकलीब होती तो हम योगा कर लेते तो ठीक लगने लगते हैं